दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सबको जानने को मिलेगा कि मोबाइल के अंदर सोना कहां पर होता है और उस सोने को कैसे निकाला जाता है। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल technical katori. दोस्तों, आपको यकीन नहीं होगा कि मोबाइल के अंदर सोना होता है, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल यकीन हो जाएगा कि मोबाइल के अंदर सोना होता है। अब यहाँ पर दोस्तों मेरे पास एक पुराना मोबाइल है जो कि ओल्ड है, डेड हो चुका है और किसी एक्सपेरिमेंट के दौरान ये मोबाइल पूरा इस दुनिया से जा चुका है। तो आज इसी मोबाइल को खोलेंगे और इस मोबाइल के अंदर जो सोना है उसको हम आपको दिखाएंगे। और दोस्तों पुराना मोबाइल भी हमारे पास पड़ा है जो कि ये भी डेड हो चुका था और जो कि इसका मदरबोर्ड मैंने निकाल रखा है। और यहाँ पर एक मोबाइल का और इसका मदरबोर्ड मैंने निकाल रखा है, जो कि आज इसी वीडियो में हम सबका जो सोना है उसको हम बताएंगे आपको मोबाइल के अंदर कहाँ कहाँ पर सोना होता है, इस सोने को निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। दोस्तों, आपके घरों के आसपास जो भंगार वाले घूमते हैं, क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि दस रुपये का नारियल दे करके, पाँच रुपये का जीरा दे करके आपसे जो कि आपका पुराना मोबाइल, बिगड़ा हुआ मोबाइल क्यों खरीद के लेकर जाते हैं? दोस्तों, आप लोग सोचते होंगे जो उसका पार्ट पुर्जा है, पुराना जो पार्ट पुर्जा है उसको निकाल करके किसी मोबाइल के अंदर लगाएंगे और उसको बेचेंगे वो लोग, लेकिन आपको एक गलतफहमी है, इसको आप लोग निकाल दीजिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। और दोस्तों वो लोग ले जाते हैं सिर्फ सोना निकालने के लिए, मोबाइल से जो सोना होता है उसको निकालते हैं, बाकी कौन सा पार्ट पुर्जा वो काम में लेते हैं वो भी आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों इसमें से काफ़ी पार्ट पुर्जा ऐसा होता है, अगर उसको निकाल करके दोबारा दूसरी मोबाइल में लगाया जाए तो काम नहीं करेगा, वो ख़राब हो जाता है। तो चलिए हम आपको बताते हैं मोबाइल के अंदर सोना कहाँ पर होता है और इसको हम खोलेंगे देसी जुगाड़ से, क्योंकि हमारे पास कोई वैसा पेचकस वगैरह है नहीं जो कि इसको अच्छी तरह से खोले, और काफ़ी दिन से ऐसे ही फेंक रखा था। तो चलिए इसको खोल कर देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मेरे पास जो कि दो मदरबोर्ड है, दो फ़ोन का और एक एक फ़ोन है, ठीक ना। तो इसको हम खोलेंगे और इसके अंदर इसके अंदर कहाँ पर किसमें कितना सोना निकलेगा इसके बारे में हम जानेंगे और कहाँ कहाँ पर सोना होता है ये सब मोबाइल के अंदर देखते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको जानना ज़रूरी है, एंड्रॉयड फ़ोन में अगर आप सोना निकालते हैं तो इसमें 500 से 800 तक का सोना आपको मिल जाता है। अगर आप छोटे फ़ोन में सोना निकालते हैं, कीपैड फ़ोन में, तो आपको कीपैड फ़ोन में यहीं पर जो कि दो से तीन सौ तक का ही सोना मिलेगा। अगर आप फिर बड़े वाले मोबाइल में जाते हैं, उसके अंदर का सोना निकालते हैं तो आपको उसके अंदर भी आपको पाँच से आठ सौ का सोना मिल जाता है, ठीक ना। तो दोस्तों इसको निकालने के लिए आपको कुछ केमिकल की ज़रूरत पड़ेगी और आपको इसको हीट करना पड़ेगा। तो चलिए आपको हम बताते हैं सोना कहाँ कहाँ पर है, ठीक ना। तो इसको पहले हम खोल लेते हैं। हमारे पास बड़ा पेचकस है और इसको खोलने वाला पेचकस नहीं है, तो यहाँ पर हम इसको इसको घुसाएंगे यहाँ से और इसको हम पहले खोल लेते हैं, ठीक। अब यहाँ पर दोस्तों इसको हमने खोल लिया है और इसको साइड में रख देते हैं, इसका कोई काम नहीं है। और यहाँ पर जो कि ये हमारा फ़ोन है, ठीक, इसका भी डिस्प्ले जा चुका है। तो यहाँ पर जो कि स्क्रू है और ये तो खुलेगा नहीं ऐसे, तो चलिए यहाँ पर हम देखते हैं, ये बैटरी पहले निकाल देते हैं, ठीक। तो यहाँ पर ये बैटरी को हम निकालेंगे पहले जो है, यहाँ पर जो भी कनेक्शन है इसको छटकाएंगे और इस बैटरी को अलग कर देते हैं, ठीक। ये बैटरी चेंजिंग किया गया है तो फिर से इसको अच्छी तरह से वो लोग चिपका दिए हैं। तो चलिए इसको उखाड़ते हैं। यहाँ पर देखिए उखड़ गया, तो ये बैटरी यहाँ से निकल गया, इसका काम ख़त्म है। अब यहाँ पर देखिए आईसी है, ठीक, ये सब आईसी है। और यहाँ पर देखिए ये कैमरा है। लोग सोचते हैं कि पुराने मोबाइल को ले जा कर के भंगार वाले जो कि इसका पुराना चीज़ निकालते, तो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर अगर इसी मॉडल का, सेम मॉडल का अगर मोबाइल उनके पास होगा, अगर इसका कैमरा साफ़ है तो इसको यहाँ से छटका करके वो लोग लगा सकते हैं, ठीक ना। तो इसको यहाँ से ऐसे छटकाएंगे तो कैमरा निकल जाएगा, तो इसको लगा सकते हैं। लेकिन इसके बदले आप सोच रहे हैं अगर ये आईसी भी लगा देंगे तो आईसी नहीं लगेगा। अगर आईसी को ज़्यादा हीट देंगे, ज़्यादा गर्म करेंगे निकालने के लिए, तो ये ख़राब हो जाएगा, इसलिए ये नहीं लग पाएगा। तो चलिए और आपको हम दिखा देते हैं। अगर आप सोचते होंगे कि वो लोग गर्म करके लगाते ही हैं, तो एक बार के गर्म करने से कुछ नहीं होगा। एक बार तो गर्म करके इसमें लगाया गया है, फिर निकाला जाएगा, फिर से गर्म होगा, फिर उस मोबाइल में लगाया जाएगा, तो तीन बार गर्म हो जाएगा, इसकी वजह से ख़राब हो जाता है, ठीक ना। अब यहाँ पर दोस्तों ये कुछ आईसी है, ठीक ना। अगर इस आईसी को हम उखाड़ने की कोशिश करते हैं तो उखड़ नहीं रहा है, तो इसमें जो बड़ा आईसी होता है इसके अंदर भी सोना पाया जाता है, ठीक। तो ये नहीं उखड़ रहा है, लेकिन यहाँ पर मैं ऊपर से दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये आपको गोल्डन कलर का दिखाई दे रहा है, ये वाला हिस्सा, ठीक, ये वाला। और यहाँ पर देखिए ये वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये सब हिस्सा, ठीक, ये सब, ये सब हिस्सा सब सोने की परत चढ़ी हुई है, ठीक ना। यहाँ पर देखिए ये सब सोने की परत चढ़ी हुई है, बाकी इसमें कहीं और सोना दिखाई नहीं दे रहा है। और इस साइड से देख लीजिए, यहाँ पर है, ये भी सोना है, और यहाँ पर ये भी, ठीक। तो यहाँ पर जो कि इसमें कुछ सोना है, जो कि आप देख सकते हैं, ये भी सोना ही है। और यहाँ पर देखिए, तो ये बहुत पतला लेयर में होता है, ठीक ना। इससे निकालने के लिए काफ़ी मेहनत करना पड़ता है। और जो भंगार वाले होते हैं उसको रिसाइकल वाले को दे देते हैं वो लोग, जो कि रिकवर कर लेते हैं जो इसमें सोना होता है। अब यहीं पर इस फ़ोन की अगर हम देखते हैं तो इस फ़ोन के अंदर हम इसको यहाँ से उजाड़ेंगे और जो कि इसके अंदर कहाँ कहाँ पर सोना है आपको हम दिखाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस फ़ोन के अंदर ये जो है ये हिस्सा, ये सोना का हिस्सा है, ठीक ना। इसमें ये सोना की परत चढ़ाया गया है। आप लोग के अंदर कंफ्यूजन होगा कि मोबाइल के अंदर सोना क्यों लगाते हैं, तो दोस्तों मैं बता देता हूँ कि इसमें इलेक्ट्रॉनिक अच्छी तरह से पास कर जाती है, ठीक ना। जो इसका पावर होता है अच्छी तरह से पास करने के लिए इसमें थोड़ी सोना की परत चढ़ाई जाती है मोबाइल के अंदर, ठीक। हर फ़ोन के अंदर सेम चीज़ होती है। ये छोटी वाली आईसी के अंदर आपको उतना सोना नहीं देखने को मिलेगा। अगर बड़ी वाली आईसी आपके फ़ोन के अंदर है, थोड़ी बड़ी आईसी, तो उसके अंदर आपको सोने का हिस्सा ज़्यादा देखने को मिलेगा, जिसमें आप जो कि सोना निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर जो कि मैं इसको भी उखाड़ने की कोशिश कर रहा हूँ, अंदर जो आईसी है उसको देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें बड़ी बड़ी आईसी है। इसको उखाड़ेंगे और इस आईसी को आप पलटेंगे तो इसको उखाड़ने के लिए दोस्तों हमारे पास औजार नहीं है, और इसको उखाड़ने के लिए आयरन शोल्डर की ज़रूरत पड़ेगी, हीटिंग मशीन की ज़रूरत पड़ेगी, और इसको उखाड़ के आप अगर पलटेंगे तो ऐसे छोटे छोटे बूंदी में बना हुआ आपको सोना दिखाई देगा। तो दोस्तों आप जो कि उस सोने को गर्म करके पिघला करके इकट्ठा कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो कि जो भी सोना था मैंने आपको दिखा दिया और जो कि आपको कैसे निकालना है, अगर आप चाहते हैं निकालने के लिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, हम आपको उसका प्रोसेस बता देंगे, ठीक है।
तो दोस्तों उम्मीद है आप सबको समझ में आ गया होगा कि मोबाइल के अंदर सोना कहाँ पर होता है और उस सोने को निकालने के लिए आप सबको क्या करना पड़ेगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आप सबको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर चैनल को आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, हम मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।